बच्चों welcome to KK science academy. बच्चों, हमने लास्ट पार्ट में डिस्कस किया था mathematical Tools के लिए जो Physics और केमिस्ट्री में यूज होंगे, तो आज उसी का सेकंड पार्ट है। इसमें हम लोग कंटिन्यू करते हैं कि जो भी मैथमेटिक्स का पोर्शन जो आपको Physics केमिस्ट्री के डिफरेंट चैप्टर्स में यूज होते हैं उसी को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आज सबसे पहले टॉपिक है हमारा लॉग, उसके बारे में देखते हैं। देखो बच्चों, आप लोगों ने देखा होगा कहीं लिखा होता है एल एन एक्स, कहीं लिखा होता है लॉग एक्स, ठीक है बच्चों। तो देखो एल एन एक्स का मतलब क्या होता है? एल एन एक्स का मतलब होता है log to the base e x, और लॉग एक्स का बेसिकली मतलब होता है log to the base ten x. तो आपको जो लॉग टेबल प्रोवाइडेड होते हैं वो होता है टू द बेस टेन पे, लेकिन ये जो आता है आपका ये लॉग ई एक्स मोस्टली तब आता है जब भी आपको जब इंटीग्रेशन करना होता है dx बाय एक्स का, तो उसका रिजल्ट आ जाता है। मैं नीचे कर देता हूं, ऊपर से नहीं आ रहा होगा कैमरा में, तो मैं देखो dx बाय एक्स का इंटीग्रेशन आता है एल एन एक्स, यानी कि लॉग ई एक्स, ठीक है। तो मोस्टली लॉग जो है इंटीग्रेशन के रिजल्ट के फॉर्म में ही आता है। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया कि एल एन एक्स क्या होता है, लॉग ई एक्स, और लॉग एक्स का मतलब तो log to the base ten x. तो हमें जो लॉग टेबल प्रोवाइड होता है लॉग टेन के लिए, लेकिन अगर हमें इसको कैलकुलेट करना होगा तो हम इसको कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं लॉग टेन एक्स में, तो इसको हम लोग अभी देखते हैं। तो देखो बच्चों, सबसे पहले क्या कर सकते हैं हम इसमें से कि जो एल एन एक्स है इसको हम लोग या तो शॉर्टकट में लिख सकते हैं 2.303 लॉग एक्स। देखो एक्चुअल इसका जो बेसिक रीजन है कि आप लोग अगर लॉग ई एक्स को लिख सकते हो कुछ इस तरह से, log to the base ten x upon में log to the base ten e, और यही जो वैल्यू आती है one by log to the base ten और ई, इसी की वैल्यू होती है 2.303। इसीलिए हम लोग इसको हम लोग ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है। तो इससे ओवरऑल क्या समझ में आया आपको कि जब भी हमें एल एन एक्स को लॉग एक्स में कन्वर्ट करना होगा या log to the base ten x में कन्वर्ट करना होगा तो हमें उसको 2.303 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि उसका रीजन मैंने यहां पर बता दिया, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग कि लॉग की अलग-अलग वैल्यू को हम लोग कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो देखो लॉग के लिए हमें लॉग टेबल प्रोवाइडेड होता है और उसी की हेल्प से हम लोग लॉग की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो कुछ एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि हमें फाइंड करना है लॉग 2, ठीक है। तो कोशिश करना है कि इसको हमें 3 डिजिट का बना ले ताकि सॉल्व करना आसान हो जाएगा। तो 2 को मैं क्या लिख सकता हूं, 2.00, ठीक है। तो अब देखो ये आ चुका है हमारा 3 डिजिट में। अब देखो रूल क्या होता है कि पॉइंट से पहले जितने भी डिजिट हो दैट माइनस वन कर देंगे। तो यहां पर पॉइंट से वन, पॉइंट से पहले क्या है, एक तरह का डिजिट है, यानी कि 1 डिजिट है। तो क्या करेंगे रूल के हिसाब से, दैट माइनस वन। मैंने बताया कि पॉइंट से पहले जितने भी डिजिट हो दैट माइनस वन कर देंगे, ठीक है। तो यहां क्या पॉइंट से पहले 1 डिजिट, तो 1 माइनस वन जीरो, अब पॉइंट लगा देंगे।
अब लॉग टेबल में जाएँगे और देखेंगे 20 का ज़ीरो क्या है। तो आप लॉग टेबल में जाओगे तो कुछ इस तरह से रिप्रेजेंटेशन आता है। पूरा का पूरा लॉग टेबल तो लिख नहीं सकता था मैंने। तो जैसे देखो 10, 11, 12 ऐसे दिखा रहता है ज़ीरो वन टू लिखा रहता है। तो मुझे क्या चाहिए था? 20 का ज़ीरो। तो आप देखोगे टेबल में ये लिखा होगा 3010 ठीक है? जब हम 20 के ज़ीरो में जाएँगे तो लॉग टेबल में लिखा रहेगा 3010 तो अब हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे। 3010 इस तरह से लॉग टू की वैल्यू क्या हो गया? Point three zero one zero अब एक और एग्जांपल लेते हैं। सेकेंड एग्जांपल लेते हैं लॉग थ्री इसको भी क्या करने वाले हैं हम लोग? इसको भी हम लोग थ्री डिजिट का कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है? अब मैं यहाँ पर आप लोग को वैल्यू एक लिख ही देता हूँ जिसकी ज़रूरत पड़ेगी मुझे आगे। ठीक है? तो अब देखो बच्चों, सबसे पहले फिर से वही बात कि पॉइंट से पहले कितने डिजिट है? वन। तो that minus one किया तो क्या आ गया? ज़ीरो। अब पॉइंट। अब फ़र्स्ट टू डिजिट का थर्ड, यानी कि थर्टी का ज़ीरो देखना है हमें। तो लॉग टेबल में चले जाएँगे, टेन, इलेवन, ट्वेल्व ऐसे करते करते थर्टी तक पहुँचेंगे। और थर्टी का ज़ीरो क्या है? फोर सेवन सेवन वन। तो ये क्या होगा? फोर सेवन सेवन वन। ठीक है? आप लोग चाहो तो वीडियो पॉज करके एक फाइंड कर सकते हो लॉग फाइव की वैल्यू। लॉग फाइव की वैल्यू। ठीक है? आपको जिसको ट्राई करना चाहते हो ट्राई कर लो, अदरवाइज़ मैं करके बताता हूँ इसको। इसको भी क्या किया बच्चों? थ्री डिजिट का बना दिया। तो पॉइंट से पहले वन डिजिट तो that minus one तो ज़ीरो पॉइंट फिर फिफ्टी का ज़ीरो देखेंगे। ठीक है? तो फिफ्टी का ज़ीरो देखेंगे तो इससे क्या आ जाएगा हमारा? ये आ जाएगा सिक्स नाइन नाइन ज़ीरो। ठीक है? तो ये आ जाएगी लॉग फाइव की वैल्यू। लेकिन अगर मान लो मैं थोड़ी सी बड़े डिजिट लेता हूँ तो मुझे भी टेबल देखने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये सब तो बहुत बार यूज़ होता है, इसलिए मुझे ये ये लर्न थी वैल्यू, लेकिन आगे वैल्यू के लिए मुझे देखना पड़ेगा। तो चलो एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे ले लेते हैं लॉग 25, टू डिजिट का कर देते हैं, ठीक है? तो टू डिजिट में क्या किया मैंने, पॉइंट ज़ीरो लगाकर इसको फिर से थ्री डिजिट का कर दिया, का कर दिया, ठीक है? और देखोगे अगर ये 25.0, तो रूल क्या है कि पॉइंट से पहले कितने डिजिट हैं? टू, तो that minus कर देंगे वन, तो क्या बचा वन, वन अब पॉइंट लगा देंगे। अब लॉग टेबल में जाएँगे, ठीक है, और इसमें देखेंगे 25 का जीरो। तो मेरे पास एक बुक है, ठीक है, इस बुक से मैं देख करके आपको बता रहा हूँ कि ये देखो 25, 25 का जीरो है 3979, आप भी चेक कर सकते हो बुक में। तो ये आ जाएगा 3979, ठीक है। तो इस तरह से हमने टू डिजिट का कर लिया। अगर किसी को करना है थ्री डिजिट की वैल्यू, तो थ्री डिजिट की वैल्यू मैं एक ले लेता हूं एग्जांपल, जैसे लॉग है हमारा थ्री फोर फाइव, तो हमेशा क्या करते हैं पॉइंट जीरो लगा देते हैं, ठीक है, ताकि पॉइंट से पहले कितने डिजिट हैं ये पता चल जाए। तभी पॉइंट से पहले कितने हैं, थ्री डिजिट, तो that minus one यानी कि टू पॉइंट। अब देखो फर्स्ट टू डिजिट का थर्ड, ठीक है, तो फर्स्ट टू डिजिट का थर्ड। अब देखो थर्टी फोर का हम फाइव देखेंगे, ठीक है, तो थर्टी फोर का फाइव देखेंगे हम लोग, तो ये आ जाएगा, देखो यहां से मैं देखो देख रहा हूं थर्टी फोर का zero one two three four five और ये आ रहा है फाइव थ्री सेवन एट, तो हम इसके लिए पुट कर देंगे फाइव थ्री सेवन एट, ठीक है। अगर इसी में कुछ और हो, जैसे कि एक और डिजिट ले लेते हैं five six seven, four digit का कर दिया मैंने, पॉइंट जीरो लगा दिया। अब पॉइंट से पहले कितने डिजिट हैं, फोर, तो four minus one three point. अब पहले देखेंगे फोर्टी फाइव का सिक्स, तो फिर से हम टेबल देखेंगे, तो फोर्टी फाइव का सिक्स, तो फोर्टी फाइव का सिक्स दिख रहा है हमें zero one two three four five six, ये दिख रहा है six five nine zero, six five nine zero. मैं थोड़ा सा स्पेस इसलिए दिया कि इसमें कुछ और ऐड करना है मुझे। अब क्या बचा, फोर्टी फाइव का सिक्स ले लिया, अब लास्ट में क्या बचा है सेवन, तो ये सेवन कहलाता है मीन डिफरेंस। इसके लिए एक अलग से यहां पर लास्ट में देखोगे आप कि नाइन के बाद वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है, यही है मीन डिफरेंस। तो इसमें है सेवन, तो हम सेवन के नीचे जाएंगे, वहीं पर फोर्टी फाइव वाले में देखोगे फोर्टी फाइव वाले रो में जाएंगे तो सेवन के नीचे देखो जाएंगे अगर हम फोर्टी फाइव वाले रो में, तो फोर्टी फाइव वाले रो में अगर जाते हैं तो इसकी वैल्यू आ रही है सेवन, इसकी वैल्यू आ रही है सेवन, तो मैं क्या करूंगा सेवन को इसमें ऐड कर दूंगा, तो कितना हो जाएगा ये three point six five nine seven, ये आ गया हमारा लॉग की वैल्यू, ठीक है। तो इस तरह से हम लॉग को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अब देखो लॉग की कुछ और प्रॉपर्टीज होती है, जैसे कि देखो log m into n equals to क्या होगा हमारा log m plus log n। Second है कि log m by n equals to क्या होगा log m minus log n, ठीक है। थर्ड प्रॉपर्टी है इसका log m की पावर n equals to क्या होता है n log m। इसके अलावा कुछ रिजल्ट जो आपको हमेशा याद रखना है कि log टेन की वैल्यू होती है वन और फिफ्थ log वन की वैल्यू होती है जीरो, ठीक है। तो अब इसको यूज करके हम लोग चाहे तो किसी की भी वैल्यू हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूं मैं।
जैसे कि अगर मुझे फाइंड करनी है log 16 बाय 25, तो देखो इसको कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले ये क्या होगा, m, ये हो गया n, तो इसको लिखना होगा हमें log 16 माइनस log 25। फिर इसको लिख लूंगा मैं log 2 की पावर 4 माइनस log 5 की पावर 2, यानी कि 4 log 2 माइनस 2 log 5, यानी कि 4 इंटू log 2 की वैल्यू मुझे पता है 0.301, आप लोग टेबल में चेक कर सकते हो, माइनस 2 इंटू log 5 की वैल्यू 0.6991। तो इस तरह से हमारे इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारा लॉग। अब आप लोग को बताता हूं कि एंटी लॉग कैसे फाइंड करेंगे, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस में हम आपको एंटी लॉग भी फाइंड करना होगा। तो एंटी लॉग क्या हो गया, जैसे कि लॉग है इसका क्या होगा, वो उल्टा हो जाएगा। उसके लिए भी आपको टेबल गिवन होता है। अब देखो एंटी लॉग, ठीक है, तो मान लेते हैं कि अगर log x equals to y है तो x क्या होगा, एंटी लॉग ऑफ y, ठीक है। तो इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है कि अगर हमारा y अगर कोई इंटीजर होगा तो उसका एंटी लॉग आ जाएगा 10 की पावर में। एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल लेते हैं कि log x इक्वल्स टू है अगर माइनस थ्री, तो x इक्वल्स टू होगा 10 की पावर माइनस थ्री, ठीक है। इसी तरह से log x इक्वल्स टू है 5, तो x इक्वल्स टू क्या होगा, 10 की पावर 5, क्योंकि जो भी यहां बेस में होता है उसी के पावर में वो आ जाता है, ठीक है। लेकिन ये कब होगा, जब वो इंटीजर होगा। लेकिन अगर वो कुछ फ्रैक्शन हुआ तब उसकी कैसे वैल्यू निकालेंगे, इसको देखते हैं। अगर वो फ्रैक्शन हो गया तो इसकी वैल्यू हम लोग निकालने के लिए जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, log x इक्वल्स टू लिखा हुआ है 0.301, ठीक है। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे इसको, तो x इक्वल्स टू होगा हमारा एंटी लॉग ऑफ 0.301, ठीक है। ये क्या होगा 0.301, ठीक है। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो देखो एंटी लॉग के टेबल हम लोग जाएंगे एक बार, ठीक है। तो एंटी लॉग के टेबल में जब आप जाओगे तो वो पॉइंट्स में ही आपको गिवन होंगे, ठीक है। देखो यहां से एंटी लॉग इस दो पेजेस पे, फर्स्ट टू पेजेस पे होता है लॉग और नेक्स्ट टू पेजेस पे होता है एंटी लॉग। तो यहां पर हमें देखो पॉइंट से जीरो पॉइंट जीरो जीरो से स्टार्ट होता है ये, तो हमें जाना है फर्स्ट टू डिजिट यानी कि पॉइंट थ्री जीरो उसका वन, यानी कि पॉइंट थ्री जीरो का जीरो जीरो, तो बेटा देखो ये आ रहा है हमारा 2000। तो हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू लिखेंगे पहले 2000, और फर्स्ट डिजिट के बाद हम इसको पॉइंट्स लगा देंगे, ठीक है। इस तरह से anti log of point three zero one क्या आएगा, ये, ठीक है। अब आप कह सकते हो कि फर्स्ट डिजिट पर पॉइंट क्यों लगाएंगे, तो देखो एक और तरीका है समझने के लिए कि कोई भी जो फ्रैक्शनल पार्ट होता है, ठीक है, वो हमेशा जो है कोई भी फ्रैक्शनल पार्ट होगा वो क्या होगा, जीरो से होगा लार्जर होगा और वन से हमेशा छोटा होगा। तो इसका जो Antilog होगा, Antilog जीरो और anti log of fraction, anti log of fraction से बड़ा होगा Antilog ऑफ वन। तो उसके हिसाब से देखो तो टेन की पावर जीरो से बड़ा होगा Antilog ऑफ फ्रैक्शन और वो छोटा होगा टेन की पावर वन से, यानी कि वन से लार्जर होगा और टेन से छोटा होगा, ठीक है। इसीलिए किसी भी फ्रैक्शन को हम लोग क्या करते हैं, जो भी हम लोग निकालेंगे Antilog, उसमें फर्स्ट डिजिट के बाद हम लोग पॉइंट्स लगा देते हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं कि एक कंबाइंड ले लेते हैं, जैसे कि कहीं लिखा हुआ है log x equals to two point three zero one, तो x equals to क्या लिखेंगे हम लोग, anti log of two plus zero point three zero one. हम क्या करेंगे, इंटीग्रल पार्ट और फ्रैक्शनल पार्ट को अलग अलग कर देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा anti log of two into anti log of zero point three zero one. और आपको बता चुका हूं कि कोई भी इंटीजर का अगर Antilog निकालते हो तो क्या आता है, टेन की पावर में, तो ये आ जाएगा टेन की पावर टू। और अभी हमने फ्रैक्शन का निकाला था तो ये आया था टू पॉइंट जीरो जीरो जीरो, यानी इसकी वैल्यू क्या आ गया, टू इंटू टेन की पावर टू, ठीक है। तो ये आ गया हमारा किसी मिक्स्ड नंबर का। अब अगर मान लो कि ये मिक्स्ड नंबर जो है कोई नेगेटिव में दे रखा हो, तब कैसे करेंगे, तो उसका भी एक एग्जांपल आपको करवा देता हूं। ये Antilog खास करके आपको ट्वेल्थ में, केमिकल काइनेटिक्स में या फिर फिजिक्स में भी बहुत सारी जगहों पर इसका यूज होता है। तो अभी देखते हैं, मान लेते हैं कि log x equals to है minus two point three zero one, suppose that, ठीक है। तो इसमें रूल क्या होता है कि जब भी आपको x की वैल्यू निकालनी है तो क्या कहोगे आप, anti log of minus two point three zero one, ठीक है। तो रूल ये होता है, क्योंकि इसको हम लोग लिख सकते थे तो क्या लिखते हैं, माइनस टू प्लस में माइनस में zero point three zero one, लेकिन आपको जो टेबल दे रखा होता है वो सिर्फ पॉजिटिव फ्रैक्शन के लिए दे रखा है। तो हम इसको क्या कर देंगे, नेक्स्ट नेगेटिव कर देंगे। जैसे कि अगर कहीं पर लिखा हुआ है माइनस टू पॉइंट थ्री, तो उसको क्या कर सकते हो आप, माइनस टू पॉइंट थ्री को लिख सकते हो minus three plus zero point seven, है ना, ताकि फ्रैक्शनल पार्ट जो है पॉजिटिव हो जाए। तो मैं भी यहां पर वही करने वाला हूं, तो मैं इसको लिख लूंगा anti log of minus three plus zero point six nine nine, ठीक है। अब इसके लिए Antilog क्या हो जाएगा, ये तो आ जाएगा हमारा Antilog ऑफ टेन की power, antilog of three, antilog of minus three into antilog of zero point six nine nine, ये आ जाएगा टेन की पावर माइनस थ्री इंटू ये आ जाएगा हमारा zero point six nine nine का क्या आता है फाइव थाउजेंड, जिसमें फर्स्ट डिजिट पर पॉइंट लगा देते हैं, तो अल्टीमेटली आ जाएगा फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। ठीक है, पॉज करो। अब डिस्कस करते हैं हम लोग डिफरेंशिएशन। तो देखो डिफरेंशिएशन का तो यूज सबसे ज्यादा आपको इलेवेंथ के फिजिक्स में ही मिलेगा आपको, ठीक है। तो देखो सबसे बेसिक जो फॉर्मूला है इसका डिफरेंशिएशन का, वो होता है कि x की पावर n को अगर डिफरेंशिएट किया मैंने तो क्या आ जाएगा n इंटू एक्स की पावर n माइनस वन, ठीक है। तो इसका रूल और इसका यूज कहां पर ज्यादा आता है, ठीक है। तो जैसे कि देखो आप लोग आगे पढ़ोगे इसी चैप्टर में जो आगे आएगा काइनेमेटिक्स में आएगा क्वेश्चंस, कि आपको दे देगा s इक्वल्स टू दे देगा four t square minus three t plus five, ऐसा कह देगा, ठीक है। तो कहेगा calculate speed, calculate D S by D T, जो क्या होता है हमारा स्पीड, ठीक है, या फिर वेलोसिटी, ठीक है। तो उसमें यहां पर इसका जरूरत पड़ेगा, ठीक है। तो बस आपको ध्यान रखना, एक तो ये फॉर्मूला, दूसरा किसी भी कांस्टेंट का अगर हम डेरिवेटिव निकालते हैं, ठीक है, तो वो हमेशा आता है जीरो। तो अब जैसे कि यही एग्जांपल लेकर के हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो हमें क्या फाइंड करना है, ds बाई डी टी, यानी कि d by d t of four t का square minus three t plus five. तो देखो ये क्या आएगा, फोर इंटू डी टी का square by d t minus three d t by d t plus d five by d t. तो देखो बच्चों यहां पर क्या आएगा, यहां पर देखो फॉर्मूला क्या है, n, जो पावर होता है दैट इंटू इसकी पावर वन लेस, तो यहां क्या है पावर टू, तो लिखेंगे टू इंटू टी की power two minus one minus three. अब देखो कि इसमें जो dt बाई dt है, आप वैसे भी कह सकते हो dt बाई dt वन हो जाएगा, ठीक है। अदरवाइज आप कह सकते थे t की पावर क्या है वन इंटू टी की पावर वन माइनस वन, और ये कांस्टेंट है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, ठीक है। इस तरह से क्या आ जाएगा ये हमारा, यानी कि हमारा जो स्पीड आया है ये, ठीक है, जिसको हम v से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये क्या आया हमारा फोर टू जा एट और t की power one, eight t minus three, ये आ गया स्पीड। इसी तरह से हम चाहे तो एक और क्वेश्चन ले सकते हैं हम लोग कि जैसे कि t की पावर अगर मान लो थ्री हो, जैसे कि मान लो अगर हमें दे दिया कि s equals to दे रखा है फोर टी की power three minus three t square plus five t five t plus six ले लेते हैं। तो ऐसे में अगर हमसे v निकालना है तो क्या कह सकते हैं? Ds by d t equals to क्या होगा? फोर इंटू डी टी की power three by d t minus three. यहाँ पर क्या है? टी की पावर टू है। तो लिखेंगे डी टी की power two by d t plus five d t by d t plus d six by d t. तो देखो फोर, अब देखो पावर क्या है? थ्री इंटू टी की power three minus one minus three. यहाँ पर क्या होगा? टू, जो पावर है टू दैट इंटू टी की पावर टू माइनस वन। इसी तरह से फाइव इंटू वन, और ये देखो कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है? जीरो। इसको सॉल्व कर लो तो यही आ जाएगा वेलोसिटी। तो ये तो हो गया हमारा सिंपल जब हमारा x की पावर n दे रखा होगा। इसके अलावा कुछ और फॉर्मूले होते हैं जो कि ट्रिगोनोमेट्री के होते हैं, तो उस पर मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं बस एक एग्जांपल आपको करके बता देता हूं। देखो बच्चों, उसमें रिलेशन जैसे आता है आपका कि अगर हमारे पास रिलेशन है कि y इक्वल्स टू है अगर sin x या sin theta, तो dy by d theta हो जाएगा cos theta, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर पर एक ले लेता हूं मैं कि y इक्वल्स टू है हमारा, बस ध्यान रखना क्या होता है कि अगर जो एंगल यहां पर हो वही एंगल हमें यहां लाएंगे तभी जाकर सॉल्व होगा। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैंने लिख लिया y equals to sine two theta, ठीक है, तो dy by अगर d theta निकालना है तो देखो कैसे निकालते हैं। तो इसको लिखेंगे dy by d theta equals to यानी कि d sine two theta by d theta. लेकिन मैंने क्या कहा, रूल क्या होता है कि यहां जो एंगल लगा हुआ है वही यहां पर एंगल होना चाहिए, लेकिन यहां पर वो तो है नहीं, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको d साइन टू थीटा लिखा हुआ है तो अपने मन से d टू थीटा लिख लेंगे, लेकिन डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, तो d two theta by d theta कर लेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा कि अब देखो जो एंगल यहां पर था वही एंगल यहां पर है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करके हम लोग cos टू थीटा लिख सकते हैं, और ये जो टू था ये टू बाहर आ जाएगा तो two into d theta by d theta, जिसकी वैल्यू क्या होगी वन, यानी कि आ जाएगा two cos two theta into one. बस इस तरह से सॉल्व हो जाएगा ये।
ठीक है, तो इस तरह से हम लोग इसको क्वेश्चन का एक और एग्जांपल लेते हैं हम लोग। जैसे कि जो वेव के इक्वेशन होते हैं उसमें y इक्वल्स टू दे रखा होता है साइन ओमेगा टी, तो आपको फाइंड करना होता है dy by D T. तो हम इसको कैसे कर सकते हैं, तो d sine omega t by d t, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि यहां पर ओमेगा टी है तो हमें भी यहां पर क्या लाना पड़ेगा, ओमेगा टी, ठीक है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, तो बिल्कुल जैसे यहां पर किया था वैसे ही हम लोग करेंगे कि जो एंगल दे रखा है उसी से डिवाइड और मल्टीप्लाई, यानी कि ये हो जाएगा d साइन ओमेगा टी, तो यहां भी ले लेंगे हम लोग d omega t into d omega t upon में डी टी, ठीक है। हमारे पास ये पोर्शन नहीं था, लेकिन ये नहीं होता तो ये डिफ्रेंशिएट नहीं होता, इसलिए मैंने इसे डिवाइड भी कर दिया और मल्टीप्लाई भी कर दिया। आप लोग चाहो तो इस ब्रैकेट को हटा भी सकते हो, कोई बड़ी चीज नहीं है ये। तो देखो इस तरह से क्या होगा हमारा कि इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। तो अब क्या होगा, ये ये है हमारा ओमेगा टी, ठीक है, मैं दोबारा ही कर देता हूं। तो जो भी था हमारा उसको लिख लिया that into d into omega t by d t. तो ये क्या हो जाएगा हमारा कॉस ओमेगा टी, और यहां पर ओमेगा आ जाएगा बाहर, जो कांस्टेंट होता है वो डिफरेंशिएशन में बाहर आ जाता है अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड में हो, तो dt by D T, तो क्या हो जाएगा omega cos omega t into d t by d t क्या होगा वन। इस तरह से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये था डिफरेंशिएशन का, मैंने सिंपल करवाया, आप जिस तरह से एप्लीकेशन होगा उसको आप लोग आगे करोगे ही। अब एक एग्जांपल ले लेते हैं इंटीग्रेशन का। इस इंटीग्रेशन की भी जरूरत आप लोग को पड़ेगी। देखो इंटीग्रेशन जो है वो होता है इसका बिल्कुल उल्टा होता है, ठीक है। तो एक छोटा सा मैं इंटीग्रेशन लेके करके बता देता हूं, ठीक है। तो जैसे कि देखो अगर मान लो x की पावर n dx अगर ऐसा आ जाता है, ठीक है, तो इसकी इंटीग्रेशन आपको दे रखा होगा lower limit a upper limit b। तो देखो x की पावर n dx का इंटीग्रेशन होता है x की power n plus one upon में n plus one. फिर क्या करते हैं हम लोग, जो लोअर लिमिट है उसको पुट कर देते हैं, अपर लिमिट को पुट करते हैं। फिर ये जो n plus one आया है इसको हम बाहर कर लेते हैं। अब अपर लिमिट जो है वो वेरिएबल की जगह पे पुट कर देते हैं, तो b की power n plus one minus a की पावर n plus one, ठीक है। तो इस तरह से इसका सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। अब इसको यूज कहां करेंगे, तो एक एग्जांपल देके बताता हूं। मान लो आपको दे रखा है v इक्वल्स टू दे रखा है टू टी प्लस थ्री, ठीक है। तो आपसे कह रखा है कैलकुलेट Distance travelled, distance travelled between zero to two second. आपको कह रखा है कि आपको स्पीड दे दिया मैंने इस तरह से या वेलोसिटी दे दिया, तो आप डिस्टेंस फाइंड करो जीरो से टू सेकेंड तक। तो देखो हम लोग इसी को यूज करते हुए करेंगे। तो v क्या होता है हमारा डिस्टेंस का ds बाय dt, इसकी वैल्यू दे रखा है टू टी प्लस थ्री। हमें क्या चाहिए? डिस्टेंस। तो हम ds को एक तरफ रख देंगे, फिर लिखेंगे two t plus three whole into D T. अब ds को भी इंटीग्रेट करेंगे और इसको भी इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो इस पोर्शन को मैं आगे लिख देता हूं। अब देखो, तो देखो जब टाइम की वैल्यू हमारी जीरो थी तो डिस्टेंस भी जीरो था। अब टाइम हो गया टू सेकेंड तो डिस्टेंस भी क्या हो गया? एस। अब इसको देखो सॉल्व कैसे करेंगे। तो देखो ds का जो इंटीग्रेशन होगा वो हो जाएगा, देखो यहां पर क्या है, एस लिखा हुआ है ना, तो इसका मतलब क्या है कि एस की पावर क्या है यहां पर जीरो, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एस की power zero plus one by zero plus one, यानी कि एस हो जाएगा। मैंने अलग से सिर्फ कर दिया है ds को इंटीग्रेट करके, तो यानी कि ds का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, एस, ठीक है बच्चों। अब हम बात करते हैं टू टी प्लस थ्री का इंटीग्रेशन। देखो two t plus three whole into D T का अगर हमें इंटीग्रेशन करना है जीरो से टू तक, तो इसको हमें लिखना पड़ेगा इंटीग्रेशन साइन, टू को बाहर कर लेंगे, फिर क्या आएगा टी डी टी, जीरो से टू प्लस थ्री को बाहर कर लिया, डी टी जीरो से टू। अब इसके बाद टू, देखो टी डी टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, t square by two, zero से टू। मैं इसको ऊपर ही लिख देता हूं। तो देखो बच्चों क्या होगा कि हमारे पास जो था टू टी डी टी जीरो से टू प्लस था थ्री डी टी जीरो से टू, तो इसको हमने क्या लिखा टू। अब देखो टी की पावर क्या है वन, तो इसका फॉर्मूला के हिसाब से क्या होगा वन प्लस वन, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा वन प्लस वन, यानी कि टी की power two by two, lower limit zero upper limit two plus three, D T का इंटीग्रेशन होगा टी, जैसे ds का निकाला मैंने एस, उसी तरह से dt का क्या निकलेगा टी, जीरो से लेकर के टू, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं बच्चों, फर्दर सॉल्व कर लेते हैं।
तो अपर लिमिट पहले हम वैल्यू पुट करेंगे। पहले तो ऐसा करते हैं कांस्टेंट को बाहर कर लेते हैं, तो टू बाई टू, अंदर क्या बचा टी स्क्वायर। तो एक बार लिमिट पुट करेंगे, टू स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, फिर थ्री, एक बार upper limit two minus zero, तो इस तरह से क्या होगा ये फोर प्लस सिक्स यानी कि आ जाएगा टेन मीटर। ठीक है, तो I hope तो बच्चों आप लोग को समझ में आया होगा डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन। ठीक है, मैंने उसमें शॉर्ट्स में करवाया, अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी पूछना हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। नेक्स्ट पार्ट इसका एक और बनाऊंगा जिसमें मैं बात करूंगा जो अलग-अलग ग्राफ होंगे, चाहे वो फिजिक्स में ग्राफ यूज हो रहे हो या केमिस्ट्री में ग्राफ हो रहे हो, तो उसको कैसे बनाते हैं, इसके लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करते हैं।